शायद ही कोई होगा जिसे सब टीवी पढ़ाने वाला कॉमेडी शो दकपिल शर्मा शो पसंद ना आता हो। कॉमेडी स्टार कपिल शर्मा का ये सूपर हिट टीवी शो देश के करोडों लोग पसंद करते हैं. यही नहीं इस टीवी शो के बड़े बड़े स्टार भी फैन है यही वज़ा है कि हर विकेंड पर कई फिल्मी सितारे इस शो का हिस्सा बनने के लिए आते रहते हैं अब इस लिस्ट में सूपर स्टार आमिर खान का भी नाम जुड़ गया है बॉलिवर्ट सूपर स्टार आमिर खान हाली में पंजाबी फिल्म कैरी ओन जट 3 के ट्रेलर रिलीज इवेंट में हिस्सा लेने पहुचे जहां उनकी मुलकात कॉमेडी स्टार कपिल शर्मा से हो गई अभी तक सूपर स्टार आमिर खान टीवी शो के होस्ट और कॉमेडियन कपिल शर्मा के सूपर हिट कॉमेडी शो दक कपिल शर्मा शो का हिस्सा नहीं बने है आमिर खान ने अभी तक इस शो में हिस्सा क्यों नहीं लिया है ये सवाल तो आज तक फैंस के बीच गुत्ती बनकर उलजा पड़ा है अब इस लाग तकी के सवाल का जवाब कुछ सूपर स्टार आमिर खान ने इस ट्रेलर रिलीज इवेंट में दे दिया सूपर स्टार आमिर खान ने गिप्पी ग्रिवाल की अपकमिंग फिल्म कैरी ओन जट 3 के ट्रेलर रिलीज इवेंट के दोरान स्टेज पर कपिल शर्मा से मुलाकात की यहाँ आमिर खान कपिल शर्मा से पूरी गर्म जोशी से मिले उनसे मिलने के बाद एक्टर ने स्टेज पर जम कर कपिल शर्मा शो की तारिफ की इसके बाद एक्टर ने बातों ही बातों में कपिल शर्मा से पूछ डाला कि भला वो उन्हें उनके शो में क्यों नहीं बुलाते हैं आमिर खान के ये सवाल पूछते ही कपिल शर्मा की भी हसी चूट गई इस पर आमिर खान कहते हैं कि उन्हें पता था कि ये सवाल वो उनसे करेंगे इसलिए उन्होंने पहले ही ये सवाल पूछ लिया एक्टर ने हसते हुए कहा कि वो उनसे एक कदम आगे है इसके बाद आमिर खान ने इस सवाल का जवाब देते हुए कहा कि धरاصल कपे शर्मा ने उन्हें जब भी बुलाया है उनकी फिल्मों के पुलान बुलाया है उन्होंने कहा कि वो अपनी फिल्मों के प्रुमोर्शन के लिए नहीं आएंगे मगर इसके अलावा वो कभी भी शो पर हिस्सा लेने पहुच सकते हैं आमिर खान की सफाई पर कपे शर्मा ने कहा कि सेट पर उनका आना उनके लिए भागी की बात होगी वो जरूर उन्हें शो में बुलाएंगे वैसे आपको क्या लगता है आमिर खान का पे शर्मा के शो पर कभी आएंगे भी या नहीं कॉमेंट करके जरूर बताएं बाकी सुनते रहें दन्यों जिन्डीज एक अलग नजर या खबरों का